नमस्कार दोस्तों, मैं वृंदा स्वागत करती हूँ आपका आज की वीडियो में। आज के लिए बहुत ही यूनिक सा डिज़ाइन लेकर आए हैं जिसको आप ट्राउज़र में, sleeves में या फिर salwar में आसानी से बना सकते हैं। तो चलिए किस बात की देरी करते हैं शुरू, और प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है इस वीडियो को आप लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए दोस्तों हमने फैब्रिक लिया हुआ है, ये डबल फोल्ड किया हुआ यहाँ से ओपन वाली साइड है इसकी, और इसकी टोटल मेजरमेंट देखिए तो हम यहाँ पर टोटल है हमारा फिफ्टीन एंड हाफ इंच। आपको अगर सात से आठ इंच तक mohri बनानी है तो आप आठ से दस इंच इसको एक्स्ट्रा ले सकते हैं, क्योंकि हमें प्लेट्स बनानी है। अगर आपको प्लेट्स नहीं बनानी है तो डायरेक्ट अपनी पटियाला salwar में या फिर बाजू में इस डिज़ाइन को बना सकते हैं। हम यहाँ पर छोटे छोटे इस तरह से प्लेट्स बनाने वाले हैं। अगर आपके पास कम कपड़ा है यहाँ पर तो आप हल्के रफल्स भी बना सकते हैं। अगर आपको इसी तरह की salwar में बनाना है जिसमें mohri में प्लेट्स बनती हैं तो इस तरह की salwar ये अफ़गानी टाइप है। इसकी कटिंग स्टिचिंग का वीडियो पहले ही मैंने डाल दिया है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या फिर आप कमेंट बॉक्स में भी पूछ सकते हैं। इस तरह से हमने इन प्लेट्स को रेडी कर लिया है। अब डिज़ाइन बनाने के लिए यूज़ होगी हमारी ये पट्टी। इसकी एक तरफ हमने फ्यूज़ पेपर को पेस्ट किया हुआ है। इस पट्टी की यहाँ पर जो टोटल चौड़ाई रखी है फोर पॉइंट फाइव इंच है और लंबाई जितनी आपकी mohri वाला पोर्शन है उतनी ही रखनी है। एक और हमने यहाँ पर टुकड़ा लिया है फ्यूज़ पेपर का, जिसकी लंबाई और चौड़ाई कुछ इस तरह से है, लगभग साढ़े दस इंच यहाँ पर जो लंबाई है इसकी। इस तरह से हमने एक कार्डबोर्ड के ऊपर एक डिज़ाइन ड्रॉ किया हुआ है जिसकी टोटल लंबाई देखें तो करीबन ढाई इंच है और यहाँ से लगभग ये वन पॉइंट टू फाइव इंच है। इस तरह से डिज़ाइन को आपको पहले ही कट करके रख लेना है किसी भी गत्ते पर या फिर मोटे कागज़ पर, और यहाँ पर इसको रख देना है। मार्कर की मदद से यहाँ पर इसको अच्छे से मार्क कर लीजिए बिना हिलाए डुलाए। देखिए अब एक यहाँ पर इस तरह से ड्रॉ कर लीजिए, इसके अपोजिट फेस वाला। देखिए इस तरह से यहाँ पर ये ड्रॉ हो जाएगा। तो ये दो अलग-अलग तरह के हमारे तैयार हो जाएंगे जिनके दोनों के जो फेसेस हैं वो अपोजिट होंगे। कटिंग करते समय थोड़े हिल डुल सकता है तो आप चाहें तो यहाँ पर पिन भी लगा सकते हैं दोनों में अलग-अलग, ताकि एक ही जगह पर रहे और काटने में हमें इसको आसानी हो। अब सेम तरीके से दूसरे वाला पोर्शन है, इसको भी आपको कट कर लेना है और इस तरह से टोटल मेरे आठ पोर्शन निकल करके आ जाएंगे क्योंकि हमने इसको फोर फोल्ड किया हुआ था। इस तरह से इनको ओपन कर लीजिए तो टोटल हमारे यहाँ पर एट पीसेस इस तरह से निकल करके आ जाएंगे और चार एक तरह के होंगे, चार एक तरह के होंगे। अब इनको एक ब्लैक फैब्रिक के ऊपर मैंने लिया है, आप चाहें तो जो भी आपका कंट्रास्ट का फैब्रिक है, जो भी कलर है उसके ऊपर इनको रख देना है। कुछ इस तरह से रखेंगे। जो फ्यूज़ पेपर की एक साइड होती है चिपकाने वाली होती है, तो चिपकाने वाली साइड इसके नीचे की तरफ आएगी, तभी अच्छे से पेस्ट हो पाएंगे। देखिए इस तरह से हम इन सभी को रख देंगे। रखते टाइम आपको एक बात का बहुत ही अच्छे से ध्यान रखना है, जो चार पीसेस हमारे एक साइड के हैं, चार हमारे एक साइड के हैं, इस बात को आप ज़रूर ध्यान रखिए, सभी को एक ही डायरेक्शन में ना चिपकाएं। टोटल हमारे देखिए हमने इन सभी को अच्छे से पेस्ट कर दिया है और अलग-अलग इनको कट करके ले लिया है। अब हम इनको एक एक करके तैयार करेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं इसको लेती हूँ और इसको थोड़ा-थोड़ा मार्जिन छोड़ते हुए चारों तरफ से कट कर लेना है।
और छोटे छोटे कट इसमें लगा देने हैं ताकि हमें इसको फोल्ड करने में आसानी रहे। पूरे में भी आप कट लगा सकते हैं। मैंने यहाँ पर फैब्रिक ग्लू ली है, आपके पास जो भी ग्लू या फेविकोल अवेलेबल है आप ले सकते हैं और इस तरह से ग्लू को लगा दीजिए। अब इसको बनाने में आसानी होगी। कुछ इस तरह से हम इसको हाथ से कर देंगे। इसके बाद जब इसको प्रेस से करेंगे सेट तो बहुत ही आसानी से सेट हो जाएगा। देखिए इस तरह से इसको सेट कर दीजिए। अब इसके ऊपर अच्छे से हमें प्रेस लगा देनी है। बाकी सभी जो हैं इनको भी ऐसे ही पहले कट करना है और फिर इनके ऊपर अच्छे से प्रेस लगा देनी है। आप देख सकते हैं दोस्तों हमने इन सभी को तैयार कर दिया है। आठ पीसेस मेरे यहाँ पर ये तैयार हो चुके हैं। अब अपनी जो पट्टी है उस पर इस तरह से रख देना है कि एक दूसरे के अपोजिट इनका फेस आ रहा है। देखिए कुछ इस तरह से इनको रख देंगे और इनको फिक्स करने के लिए सबसे पहले एक बड़े टांके वाली सिलाई बीचों बीच लगाएंगे ताकि ये हिले डुले ना और हम इनको आसानी से लगा पाए। बाद में हम इस स्टिच को रिमूव कर देंगे। देखिए तैयार हो गया है। अब जो है एक एक करके हमें इन सभी को स्टिच करना है। इनके किनारे से होते हुए हमें सिलाई लगा देनी है कुछ इस तरह से। थोड़ा टाइम कंज्यूमिंग है बट बनने के बाद बहुत सुंदर लगता है। किसी भी प्लेन फैब्रिक को हम डिज़ाइनर लुक दे सकते हैं। बहुत ही सुंदर ये बनकर तैयार होगा। गले में भी आप सेम पैटर्न इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप ट्राउज़र में नीचे इस्तेमाल कर रहे हैं, salwar में कर रहे हैं तो गले में भी हम सेम ही यूज़ कर सकते हैं। देखिए इस तरह से एक एक करके इन सभी को हमें सील लेना है। फिक्स हो गए हैं बिल्कुल ये, बाकी सभी को भी ऐसे ही हमें फिक्स कर लेना है। दोस्तों इस तरह के काफ़ी सारे design हमने आपके लिए और भी अपलोड किए हुए हैं, आप उनको भी देख सकते हैं। एक से एक बढ़कर design आपके लिए हम लेकर आते हैं। देखिए इन सभी को हमने यहाँ पर तैयार कर दिया है और मेरी पूरी पट्टी जो है ये तैयार हो चुकी है। चलिए अब इसमें नेक्स्ट design हमें बनाना है तो उससे पहले इस एक्स्ट्रा धागे को रिमूव कर लेते हैं। अब इसको डेकोरेट करने के लिए मैंने बहुत ही पतली वाली लेस ली है जो कि मेरी मैचिंग की है। उस लेस को हम यहाँ पर इस तरह से रख देंगे। इसकी लेस की उल्टी वाली साइड है, सीधी वाली साइड बाद में बाहर की तरफ आएगी। इस तरह से लगा दीजिए इसको। अब इसको हम पलट देंगे अंदर की तरफ और किनारे से होते हुए एक सिलाई लगा देंगे। अंदर जो पोर्शन हमने फोल्ड किया है उसको आप चाहें तो तुरपाई डाल सकते हैं उसमें। इस तरह से किनारे से होते हुए इस सिलाई को कंप्लीट कर देंगे। बहुत ही सुंदर design बनकर तैयार होगा दोस्तों। प्लीज़ आप इसको लास्ट तक ज़रूर देखते जाइएगा। अब सेम लेस ही हमें इसके ऊपर वाले हिस्से में लगा देनी है कुछ इस तरह से, पर इसको दोबारा से फोल्ड नहीं करना है। सिर्फ यहाँ पर एक ही सिलाई हमें लगानी है क्योंकि इसके ऊपर हमारा जो mohri वाला पोर्शन है जिसमें प्लेट्स बनाई थी वो आने वाला है। देखिए तैयार हो चुका है हमारा। अब इसके हमें डेकोरेट करना है तो इसके लिए छोटे छोटे हमने यहाँ पर ये बीड्स लिए हैं। आपके पास बीड्स नहीं है तो आप इनको ऐसे भी छोड़ सकते हैं। देखिए इसके बिल्कुल जो एक किनारा था यहाँ पर हम इसको लगाएंगे और दो से तीन बार धागे को आपको ज़रूर पास करना है, जो बीड है मोती है उसके अंदर से, ताकि अच्छे से ये फिक्स हो जाए और वॉश करने के बाद भी अच्छे से निकले ना ये, और अच्छे से आपको इसको फिक्स कर देना है कुछ इस तरह से आप देख सकते हैं। अब इसी तरह से जो बाकी के हैं यहाँ पर, यहाँ पर, इन सभी पर हम बीड्स को लगा देंगे। लगाने के बाद आप देख सकते हैं कितना खूबसूरत पैटर्न हमारा बनकर के तैयार हो चुका है। अब इसमें हमें अटैच करना है अपना पोर्शन, तो इसलिए इसको उल्टा करके रख लेंगे हम यहाँ पर और सिलाई लगा देंगे। पहले आपको एक सिलाई दिखाई दे रही होगी ऊपर जो हमने लेस में लगाई थी, सेम उसके ऊपर से ही सिलाई लगानी है। इसको पलट दीजिए। पलटने के बाद एक सिलाई इसके ऊपर से और लगानी है ताकि ये अच्छे से फिक्स हो जाए। यहाँ पर, यहाँ पर बिल्कुल किनारे से होते हुए एक सिलाई और लगा दीजिए और आपको फाइनली देखिए क्या होगा, कितना बेस्ट design हमारा बन करके तैयार हुआ है। रेडी हो चुका है हमारा design. दोस्तों अगर आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और पहनने के बाद भी आप ज़रूर देखें। इस वीडियो के लास्ट में आप पहनने के बाद भी देख सकते हैं कैसा लगेगा ये। अब इसमें जो भी आपकी mohri है वो रख लीजिए और फिटिंग वाली सिलाई इसमें हम डाल देते हैं। तैयार होने के बाद दोस्तों आप देख सकते हो बहुत ही सिंपल सोबर design है और कुछ यूनिक सा पैटर्न है। तो अगर ये आपको design पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। और इस design को आप कितना स्टार देना चाहेंगे, one two three four five, हमें कमेंट में आप ज़रूर बताएं। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।